अमारा एक समुदाय आधारित स्वास्थ्य कार्यकर्ता है। COVID-19 महामारी ने उसके ज़िले में नई नियमित स्वास्थ्य सेवाओं को बाधित किया है। इससे उसके समुदाय के कई लोग असुरक्षित हो गए हैं। विशेष रूप से जिन लोगों को कोई स्वास्थ्य स्थिति, पुरानी बीमारी है, वे अब COVID-19 और अन्य स्वास्थ्य सेवाओं के विघटन दोनों के कारण अधिक जोखिम में हैं। अमारा ने काम करने के नए तरीके ढूंढ लिए हैं ताकि वह महामारी के दौरान सेवा प्रदान करना जारी रख सके। वह प्रत्येक मामले का आकलन करती है कि क्या उसके लिए व्यक्तिगत रूप से यात्रा करना आवश्यक है। यदि उसके लिए मुलाकात आवश्यक नहीं है तो वह अब फ़ोन द्वारा देखभाल प्रदान करती है। यह COVID-19 के प्रसार को कम करने में मदद करता है। यदि उसके लिए व्यक्तिगत रूप से यात्रा करना आवश्यक है तो अमारा हमेशा उपयुक्त व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पहनती है। जहाँ संभव हो वहाँ वह कम से कम दो मीटर की शारीरिक दूरी बनाए रखती है और वह हर यात्रा से पहले और बाद में अपने हाथों को कम से कम 20 सेकंड तक धोती है। अमारा नियमित रूप से समुदाय के अधिक कमज़ोर सदस्यों जैसे बुज़ुर्गों और पुरानी बीमारी वाले लोगों की जाँच करती है। जिन्हें स्वास्थ्य केंद्र जाने की आवश्यकता हो, वह उनके लिए डॉक्टर के साथ भेंट की व्यवस्था करती है। इससे उनके द्वारा की जाने वाली यात्राओं की संख्या कम हो जाती है। वह बच्चों और गर्भवती महिलाओं की देखभाल करना जारी रखती है, जैसे कि प्रसव पूर्व जांच, मलेरिया, निमोनिया और दस्त के लिए टीकाकरण और उपचार। अमारा हमेशा COVID-19 के नए प्रकोपों के संकेतों के लिए नज़र रखती है, लेकिन वह उन अन्य बीमारियों की खबर के लिए भी सतर्क रहती है जो समुदाय में फैल सकती है। कुछ लोग COVID-19 के डर से अन्य स्वास्थ्य समस्याओं को दिखाने से भी बचते हैं। अमारा लोगों को किसी भी स्वास्थ्य समस्या का उपचार जारी रखने के लिए प्रोत्साहित करती है। देखभाल करने के दौरान लोग कैसे सुरक्षित रह सकते हैं, इस बारे में जानकारी साझा करके अमारा सुनिश्चित करती है कि उसके समुदायों को वह देखभाल मिलती रहे जिसकी उसे ज़रूरत है।